सर, क्या लग रहा है आप बंगाल में क्या स्थिति होने वाली है?
बंगाल में बीजेपी हारेगी। हालांकि बीजेपी अकेले चुनाव नहीं लड़ रही है, बीजेपी के साथ में तमाम सारे मोर्चे हैं, उसमें चुनाव आयोग है, ईडी है, सीबीआई है, इनकम टैक्स है और IT cell है बीजेपी का। तो ये तो धर्म अधर्म की लड़ाई है। और जिस तरह से चुनाव आयोग ने वहाँ के लिए आठ चरण में चुनाव किया है, उनका इरादा है कि वहाँ टीएमसी को, वामपंथ और कांग्रेस के अलायंस को घेर दिया जाए, क्योंकि तब बहुत सारे नेता, गोदी मीडिया, ईडी, इनकम टैक्स, चुनाव आयोग भी ऐसे अधिकारियों की नियुक्ति करेगा जो इनके पक्ष में हैं, सेंट्रल रिजर्व फोर्स, सब इनके साथ में मिलकर के काम करेंगे, तो वहाँ का चुनाव की रिगिंग करेंगे, बेईमानी करेंगे। ईवीएम तो है ही है, वरना ऐसी क्या बात है कि आठ चरण में चुनाव बंगाल में हो और तमिलनाडु में और केरल में न, चूँकि वहाँ पर ये जीत नहीं सकते, यहाँ पर ज़बरदस्ती जीतने की कोशिश कर रहे हैं। जैसे बिहार में हार गए थे लेकिन बेईमानी से सरकार बिहार में बनाई है, मणिपुर में बेईमानी की सरकार चल रही है, गवर्नर छः एमएलए जो क्वालिफाइड नहीं थे उनसे उनकी भी वोटिंग काउंट कराई, गोवा में किया इन्होंने, और आपका मध्य प्रदेश में किया, कर्नाटक में किया, और महाराष्ट्र में पाँच बजे रात में शपथ दिलाया गया है। तो इस तरह का लड़ाई है धर्म अधर्म की। लेकिन मुझे यकीन है कि बंगाल की जनता जरूर इनको सबक सिखाएगी और हिंदू मुसलमान, एक जाति से दूसरे जाति का, राम से दुर्गा का, ये सब जो लड़ाते हैं, जाति से जात को लड़ाना, धर्म से धर्म को लड़ाना, क्षेत्र से क्षेत्र को लड़ाना, संस्थाओं को तहस नहस करना, इसका सबक इनको सीखना पड़ेगा या बंगाल की जनता इनको सिखाएगी ज़रूर।
Subscribe to our YouTube channel News D N N by clicking the bell icon. Don't forget to like, comment and share.